दोस्तों, जब भी कोई फ्रेशर अकाउंटेंट किसी कंपनी की पहली बार अकाउंटिंग मेंटेन करता है तो उसको कई प्रकार की प्रॉब्लम फेस करने को पड़ती है। और सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम फेस करने को पड़ती है वो रहती है जब हम किसी सॉफ्टवेयर में कोई लेजर क्रिएट करते हैं उस कंपनी से रिलेटेड, तो उसका ग्रुप का सिलेक्शन करना। तो दोस्तों, बाकी जो हम लेजर क्रिएट करते हैं, जैसे हमारे सप्लायर्स हो गए उन्हें हम अंडर सैलरी क्रेडिटर का ग्रुप सेलेक्ट करते हैं, जो हमारे कस्टमर हो गए उन्हें हम सैलरी डेप्टर के अंडर ग्रुप में सेलेक्ट करते हैं। तो सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन रहता है वो रहता है जब हम किसी खर्चे का लेजर क्रिएट कर रहे हो तब, यानी कि कौन से खर्चे का लेजर हमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस रखना चाहिए, कौन से लेजर का ग्रुप इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होगा। तो ये बहुत बड़ा एक कंफ्यूजन फ्रेशर अकाउंटेंट के दिमाग में रहता है। तो दोस्तों, अगर आप भी बिल्कुल फ्रेशर हो या अभी भी आपकी जॉब लगने वाली है या आप अभी आपने किसी कंपनी की शुरुआत करी है अकाउंटिंग मेंटेन करने की कंप्यूटराइज्ड, तो आपको इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं प्रैक्टिकली रूप से बताऊंगा भी कौन से खर्चे को आप डायरेक्ट एक्सपेंसेस के ग्रुप में सेलेक्ट करोगे और कौन से खर्चे को इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में सेलेक्ट करोगे और उसकी एंट्री आप टैली सॉफ्टवेयर में किस प्रकार करने वाले हो। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर Tally software, busy software, Mark software, Factech software, इन सभी की प्रैक्टिकल वीडियो लगातार अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम दो टाइप के बिजनेस की बात करने वाले हैं। पहला बिजनेस ट्रेडिंग बिजनेस का और दूसरा मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस का। इन दोनों बिजनेस के अंदर कौन-कौन से खर्चे हैं जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस के हेड में रखे जाते हैं। तो दोस्तों, अगर बात करें हम ट्रेडिंग बिजनेस की, तो ट्रेडिंग बिजनेस के अंदर दो मेन ऐसे खर्चे होते हैं, जैसे कि फ्रेट एक्सपेंसेस हो गया, लेबर हो गया या वेजेस जैसे मजदूरी कह देते हैं, ऐसे खर्चे जिन्हें हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रख सकते हैं, पर इनकी भी एक कंडीशन के अकॉर्डिंग। दोस्तों, सबसे पहले तो हमें इस बात का पता होना चाहिए भी डायरेक्ट एक्सपेंसेस होता क्या है और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस क्या होता है। तो दोस्तों, हम प्रैक्टिकली रूप से अगर इस बात को समझें भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की कहानी, तो आप यहां देख सकते हो इसके अंदर आप ये देख लो भी व्यापार के ये दो कैटेगरी, भी व्यापार के सभी अप्रत्यक्ष खर्चे जैसे कि हमारी बैंक चार्जेस, सैलरी वगैरह होगी, इन्हें हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में सेलेक्ट करते हैं। और डायरेक्ट एक्सपेंसेस का सिलेक्ट का मतलब हो गया भी ऐसा कोई खर्चा जो हमने कोई गुड्स परचेज किया है और उस गुड्स को परचेज हमारे बिजनेस स्थान पर पहुंचने से पहले ही वो खर्चा लग चुका है, जैसे कि हमने कोई फ्रेट उसके अगेंस्ट में पे कर दिया हो, लेबर हमने अनलोडिंग की पे कर दी हो, तो उसे हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में सेलेक्ट करते हैं। तो ये आप देख रहे हो भी ट्रेडिंग बिजनेस के अंदर ज्यादातर ये दो ऐसे खर्चे होते हैं जो उनमें डायरेक्ट एक्सपेंस की कैटेगरी में मैंने सेलेक्ट करते हैं। और इनकी जो कंडीशन होती है वो ये रहती है, जैसे कि हमने फ्रेट पे किया है तो पर्टिकुलर हमें गवर्नमेंट के जितने भी इसके जो कानून है वो हमने फॉलो किए हुए हैं। मान लीजिए जैसे कोई फ्रेट हमने पे किया है तो इसके अकॉर्डिंग हमने जो हमारा जीएसटी का टैक्स बनता है RCM का, वो हमने इस पे पे किया हो, या लेबर हम किसी ट्रेडिंग अकाउंट में हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस के रूप में दिखा रहे हैं तो हमने एज ए कॉन्ट्रैक्ट के रूप में पर्टिकुलर उसका टीडीएस हमने काटा हो, या हमें किसी जीएसटी के रूल के अंडर आर्मी हो तो उसका हमने RCM गवर्नमेंट को जमा करवाया हो, तो ऐसे खर्चों जिसमें हमने गवर्नमेंट के टोटल रूल्स हमने फॉलो किए हैं तो हमें उसे डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रख सकते हैं। तो अब रही बात हमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस में क्यों रखना चाहिए, हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में इनको क्यों नहीं रख सकते, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों इसमें इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की जो लेजर होते हैं वो ज़्यादातर यही होते हैं, जैसे एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस हो गया, बैंक चार्जेज हो गए, बैंक का इंटरेस्ट हो गया, कैश डिस्काउंट हो गया, हमारा डेप्रिसिएशन हो गया, या हमारे पास अगर कोई फिक्स्ड असेट है उसके जो हमने मेंटेनेंस चार्ज हमने किए, जैसे हमारे पास कार है, बाइक है, कंप्यूटर है, कोई मशीनरी है, उसके हमने मेंटेनेंस के खर्चे हमने पे किए हैं। उसके बाद फ्रेट एक्सपेंसेस, तो आप फ्रेट एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट की कैटेगरी में भी आ रहे हैं और ऊपर आप इसको डायरेक्ट एक्सपेंसेस में देख सकते हो। हम इसी पे आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और उसके बाद में जो हमारे रूटीन के जो खर्चे हो गए, जैसे कोई लीगल, कोई कंसल्टेंसी फीस हमने पे करी है, वो, वो प्रिंटिंग स्टेशनरी हमने परचेज करी हो, सैलरी हो गया, सेल्स प्रमोशन हो गया, शॉप या कोई गोडाउन रेंट हो गया, स्टॉक का इंश्योरेंस हो गया, travelling, trade discount, electrical expenses, तो इन टाइप के खर्चों को हम ट्रेडिंग बिजनेस में ज़्यादातर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखते हैं। और हम एक बार बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस की। तो दोस्तों लगभग जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं वो ट्रेडिंग के और मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस के सेम ही होते हैं। और डायरेक्ट खर्चे की बात करें तो डायरेक्ट खर्चों में फ्रेट एक्सपेंसेस, लेबर और वेजेस एक्सपेंसेस के अलावा इसमें इलेक्ट्रिकल एक्सपेंसेस, मशीनरी की रिपेयरिंग मेंटेनेंस के खर्चे, कॉन्ट्रैक्ट के एक्सपेंसेस, ये कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग की बिजनेस की कंडीशन में ये डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखा जाता है। तो दोस्तों इनको क्यों रखा जाता है इस पे हम बात करेंगे। तो दोस्तों हमने टैली सॉफ्टवेयर में कुछ एंट्री हमने करी है, वो हम देख लेते हैं एक बार।
ये कुछ ट्रांजैक्शन हमें करी भी है। इसमें हमने एक परचेज वाउचर भी है, हमारे पास सेल वाउचर भी है और कुछ हमने जर्नल एंट्री भी कर रखी है। तो दोस्तों अगर हम इसके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की बात करें, हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे जाएंगे और एल्ट एफ वन के साथ इसकी डिटेल ओपन करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हो हमने ये गुड्स परचेज किया है कंप्यूटर के पार्ट। हमारी जो टोटल परचेज है वो पैंतालीस हजार छह सौ इक्यासी रुपये की है और हमने सेल करी है इकतालीस हजार नौ सौ उनचास रुपये सत्रह पैसे की और हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक जो बचा हुआ चौदह हजार चार सौ चार रुपये का। और इसमें आप देख रहे हो एक डायरेक्ट एक्सपेंसेस हमने लिया हुआ है। तो दोस्तों ये डायरेक्ट एक्सपेंसेस पाँच हजार का हमने यहाँ पर क्यों लिया है, तो इस पे हम इंटर मारते हैं इस एंट्री पे। तो दोस्तों ये हमने ये जो गुड्स हमने परचेज किया था इस पार्टी से, इसका परचेज हम वाउचर देखेंगे। हमने जब विश्वकर्मा ट्रेडिंग कंपनी से ये प्रोडक्ट हमने परचेज किए थे तो ये प्रोडक्ट परचेज करते वक्त हमारा फ्रेट हमने पे किया था, ये हमारी तरफ से पे किया हुआ खर्चा है और हमने इस खर्चे पे टोटल हमने गवर्नमेंट के रूल, हमने जीएसटी के रूल फॉलो किए हैं और इस पर हमने जीएसटी का RCM भी डिपॉजिट करवाया हुआ है और इसकी RCM की एंट्री भी हमने करी हुई है। तो दोस्तों RCM की एंट्री किस तरीके से करी है वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। और इस, इस तरीके से हमने इसकी एंट्री ये फाइव थाउजेंड, तो ये हमने श्री ट्रांसपोर्ट कंपनी से ये फ्रेट हमने इस कंपनी को पे किया था। तो दोस्तों ये RCM की एंट्री किस प्रकार होती है इसका मैंने जस्ट लास्ट वीडियो हमारे इस चैनल पर अपलोड मैंने की है। अगर आपने वो वीडियो हमारा नहीं देखा तो जरूर देख लेना और उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया और ऊपर आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा। तो इस वीडियो को आप जरूर देखना भी हमें किसी खर्चे पे पर किसी फ्रेट चार्ज पे जब हम RCM पेड करते हैं तो उसकी हमें इनवॉइस किस तरीके से बनानी होती है। तो दोस्तों हमने ये पाँच हजार रुपये का खर्चा हमने पे किया है और इसी खर्चे को हमने हमारी इस बुक्स में हमने डायरेक्ट एक्सपेंसेस में लिया है। तो दोस्तों सारे खर्चे डायरेक्ट नहीं होते, सारे खर्चे इनडायरेक्ट नहीं होते। अब हमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस में रखने की जरूरत क्यों पड़ी, इसके लिए हम बात करेंगे। तो दोस्तों आप देख रहे हो हमने इसको एक एक्सेल में सीट में हमने इसको तैयार किया है इसी ट्रेडिंग अकाउंट को और हमने इसके हेडिंग दी है computer hardware goods GST अठारह परसेंट ट्रेडिंग अकाउंट। तो सेम वही हमारा ट्रेडिंग अकाउंट आ रहा है। आप इसमें देख रहे हो हमारा जो ग्रोस प्रॉफिट आ रहा है वो छप्पन सौ बहत्तर रुपये और सत्रह पैसे का आ रहा है और यहाँ पर भी छप्पन सौ बहत्तर रुपये और सत्रह पैसे का आ रहा है, यानी कि सेम ट्रांजेक्शन हमने इस एक्सेल की शीट में इसको उतारा हुआ है। तो दोस्तों अगर हम इसके बात करें प्रॉफिट के रेशियो की भी, अब हमारा एक्सपेंसेस लेने के बाद में हमारा प्रॉफिट, ग्रोस प्रॉफिट है जो उसका रेशियो क्या आ रहा है, तो हम इसको देखेंगे। वापस हम जाते हैं हमारी एक्सेल सीट पर।
और एक बार हम इसका फॉर्मूला हम लगा के देखेंगे, प्रॉफिट भाग सेल और इंटू सौ, यानी कि लगभग ये तेरह पॉइंट फाइव टू का प्रॉफिट है जो हमारा आ रहा है। तो अगर हम इस एक्सपेंसेस को यहाँ से हटा दें, जीरो कर देता हूँ इसको बाहर में, तो आप इसका प्रॉफिट मार्जिन देख रहे हो, इसका 25% मार्जिन इसका जा रहा है। तो दोस्तों अगर आपको लगता है भी आपके बिजनेस में ग्रॉस प्रॉफिट है जो ज़्यादा जा रहा है, तो आप इसी INVOICE के अगेंस्ट में आपके इसी मतलब जो ट्रेडिंग अकाउंट है, इस ट्रेडिंग अकाउंट से संबंधित आपने जितना भी कोई खर्चा किया है जो गवर्नमेंट के रूल को फॉलो करता हो, तो आप उसे डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में ले सकते हो। तो इसमें आप देख रहे हो लेबर भी हो सकती है। अब मान लीजिए आपने इस पे अनलोडिंग भी चार्ज किया है, जैसे कि जो हमने फ्रेट पे किया है, आपके जो भी ट्रक आपकी शॉप पर पहुँचा है और आपसे लेबर वाले ने उस सामान को अनलोडिंग के भी पैसे लिए हैं, तो भी आप इसे डायरेक्ट एक्सपेंसेस में दिखा सकते हो। अगर आपका लग रहा है भी आपको जो ग्रोस प्रॉफिट का जो मार्जिन है वो रेशियो जो ज़्यादा जा रहा है, तो आप इसको एक्सपेंसेस में दिखा के डायरेक्ट एक्सपेंसेस में उसे कम कर सकते हो। दोस्तों ऐसा नहीं है कि अगर आप जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में दिखाओगे तो आपको कोई गवर्नमेंट का रूल फॉलो नहीं करना पड़ेगा, वहां पर भी आपको टोटल रूल फॉलो करना पड़ेगा। भी अगर आपने कोई खर्चा पे किया है फ्रेट का तो भी आपको RCM जमा करवाना पड़ेगा। अगर आपने कोई लेबर पे करी है तो आपको कॉन्ट्रैक्ट के तहत उसका टीडीएस भी काटना पड़ेगा। तो ये सारे रूल हमें, चाहे वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, उसमें दोनों में फॉलो करने पड़ते हैं। बस डायरेक्ट एक्सपेंसेस का फर्क यही पड़ता है, हम हमारे ग्रोस प्रॉफिट को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आप इसको चाहो भी आपका ग्रोस प्रॉफिट है जो भी इसके हिसाब से 25% बिल्कुल आपका सही है, भी एवरेज आपका हर साल आप इतना मेंटेन करते हो, तो आप बिल्कुल इसे इनडायरेक्ट की कैटेगरी में भी रख सकते हो। अगर आपको लग रहा है भी आपका जो प्रॉफिट जो मार्जिन है वो बिल्कुल ज़्यादा जा रहा है, तो आप इस एक्सपेंसेस को डायरेक्ट एक्सपेंसेस की हेड में भी रख सकते हो। तो दोस्तों ये इफेक्ट होता है इसका डायरेक्ट एक्सपेंसेस में और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में सेलेक्ट करने का। हमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस करेंगे तो हमारा ग्रोस प्रॉफिट है वो कम हो जाएगा, उसका जो हमारा ग्रोस प्रॉफिट और सेल का जो रेशियो है वो कम हो जाएगा। अगर उस खर्चे को हम बढ़ा के इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखेंगे तो हमारे नेट प्रॉफिट पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारा ग्रोस प्रॉफिट का जो रेशियो है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो इसलिए हमें उस लेजर को डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखते हैं। ज्यादातर ये दो ही खर्चे होते हैं, यानी कि अगर हम सीधी तरीके से बात करें भी ऐसा कोई भी खर्चा जो हमारी प्रोडक्ट की कॉस्ट को इफेक्ट करता हो, यानी कि उसकी कॉस्ट को बढ़ाता हो, तो हमें उसे डायरेक्ट एक्सपेंसेस में रख सकते हैं। अब ऐसा नहीं है दोस्तों, भी कुछ ऐसे खर्चे भी होते हैं जैसे फिक्स्ड एसेट में कोई रिपेयर हमने मेंटेनेंस कराया है, इसको हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रख लें, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये ऐसा खर्चा है, ये किसी पर्टिकुलर किसी जो हमारे पास गुड्स हैं जो हमने सेल कर रखे हैं उसकी कॉस्ट की इफेक्ट को कोई उस पर प्रभाव नहीं डाल रहा। अब जैसे फ्रेट हमने पे किया है, अब फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं यहाँ पे, जैसे मान लीजिए हमने कोई प्रोडक्ट सौ रुपये का परचेज किया है, इसका मैं फ़ोन बड़ा करता हूँ।
हमने कोई भी प्रोडक्ट सौ रुपये ये जयपुर से हमने परचेज किया है और जयपुर से आते आते वक्त हमने इसके ऊपर हमने बीस रुपए का फ्रेट पे कर दिया और हमारी जब बिजनेस के स्थान पर पहुंचेगा तो हमें टोटल कॉस्ट हमें की टोटल है जो एक सौ बीस रुपये लग जाएंगे, यानी कि सौ रुपये तो हमें उस पार्टी को हमें देना पड़ेगा सप्लायर्स को, और बीस रुपये हमें उस ट्रक वाले को इसका किराया भाड़ा भी पे करना पड़ेगा, यानी कि पर्टिकुलर एक सौ बीस रुपये वो सामान हमारे बिजनेस पे पहुंच रहा है। तो इसका मतलब ये जो बीस रुपया ये उस प्रोडक्ट की कॉस्ट को इफेक्ट कर रहा है, यानी कि उसकी कॉस्ट को बढ़ा रहा है, तो इसलिए हम इस खर्चे को डायरेक्ट एक्सपेंसेस में रखते हैं। तो वैसे तो दोस्तों सारे जो बिजनेस होते हैं वो हमारे बिजनेस के लिए होते हैं, लेकिन सारे बिजनेस है वो हमारे किसी कॉस्ट को इफेक्ट नहीं करते, तो इसलिए हमें अदर जो एक्सपेंसेस होते हैं उन्हें हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखते हैं। और मैन्युफैक्चरिंग की अगर बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग में फ्रेट भी होता है, क्योंकि हमें रॉ मटेरियल जब परचेज करते हैं तो उसका किराया भाड़ा भी हमें पे करना पड़ता है और उसकी अनलोडिंग चार्ज भी ज़्यादा रहती है, क्योंकि अमूमन ज़्यादातर गुड्स जो बिजनेस में मैन्युफैक्चरिंग के पर्पज से आता ही रहता है। जब उसे लेबर से हमें अनलोड करवाते हैं, यानी कि ट्रक से सामान हमारे गोडाउन में पहुंचते हैं तो लेबर से भी हमें पे करनी पड़ती है, तो वो भी हमारा डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, क्योंकि वो भी उसकी सामान की कॉस्ट में ऐड हो रहा है। और उसके बाद में जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में जो फैक्ट्री या इंडस्ट्री होती है उसका सबसे बड़ा जो एक्सपेंसेस होता है वो इलेक्ट्रिकल एक्सपेंसेस भी होता है, क्योंकि जितना मान लीजिए अब किसी भी इलेक्ट्रिकल एक्सपेंसेस जो मतलब इंडस्ट्री का बिल आता है लाइट का, अब मान लीजिए वो लाइट बीस हजार रुपये का बिल आया पर मंथ का, तो बीस हजार के अंदर हम ये मान के चलेंगे भी नाइन्टी परसेंट जो इलेक्ट्रिकल कंज्यूम हुई है वो उसकी प्रोडक्ट को बनाने के अगेंस्ट में हुई है, और जो बाकी जो अदर हुई है वो बाकी हम मान सकते हैं भी हमारे ऑफिशियली यूज के लिए हुई है। और इस तरीके से मशीन की रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का भी खर्चा कंटिन्यू लगता रहता है, क्योंकि इंडस्ट्री लगेगी तो वहाँ पे मशीनरी भी होगी और मशीनरी होगी तो उसका भी काम है जो रूटीन में मेंटेनेंस में चलता रहता है। और उसके बाद में कॉन्ट्रैक्ट एक्सपेंसेस, अब मान लीजिए कोई आपके पास इंडस्ट्रीज है और इन उस इंडस्ट्रीज को आपने उसकी जो लेबर है वो आपने कॉन्ट्रैक्ट पे दे दी, तो जो कॉन्ट्रैक्ट पे दी है तो वो कॉन्ट्रैक्ट भी हमारे लिए एक तरीके का एक्सपेंसेस है, उस पर भी हमें सारे रूल फॉलो करने पड़ेंगे, चाहे वो जीएसटी के हो चाहे वो टीडीएस के हो, तो वो हमें सारे रूल फॉलो अगर हम कर रहे हैं तो उसे हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखते हैं, क्योंकि ये मैन्युफैक्चरिंग के कंडीशन में ऐसा होता है ये सारे के खर्चे अभी उसकी कॉस्ट जो होती है जो हम उस गुड्स को बना रहे हैं प्रोसेस में जो चल रही है उसकी कॉस्ट को इफेक्ट कर रहा है। अब ये मान के चलें इसका एग्जांपल हम लें तो इसका भी देखते हैं हम, इसकी कैटेगरी में आपको समझ आ जाएगी। अब मान लीजिए अब कोई ऐसा कोई प्रोडक्ट हमने कोई रॉ मटेरियल खरीदा है पाँच सौ रुपये का, और उसके बाद में उसकी अनलोडिंग चार्ज लगी दस रुपये की, और उसके बाद में अब हमारे बिजनेस पे ये टोटल पाँच सौ दस रुपये का पहुंच चुका है। अब उसके बाद में इसकी हमने प्रोसेसिंग करी, और प्रोसेसिंग करते वक्त इस पर हमने दस रुपये का हमारा इलेक्ट्रिकल एक्सपेंसेस भी आ गया। हमने इसकी, इसके अगेंस्ट में जब हमने काम करे तो हमारी मशीनरी की रिपेयरिंग भी मेंटेनेंस हुई है, तो हम पाँच रुपये उसका अगर मान के चलें। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट अगर हमने लेबर दे रखा है तो अगर लेबर हमने दस रुपये पे करी है, तो इस तरीके से ये सारे के सारे जो खर्चे हैं ये सारे इसकी कॉस्ट को इफेक्ट कर रहे हैं। यानी कि जो पाँच सौ रुपये का जो प्रोडक्ट था वो अब टोटल हमारे पास पहुंच चुका है भी दस प्लस पाँच प्लस दस और ये पाँच सौ दस रुपये, यानी कि पाँच सौ पैंतीस रुपये का हो चुका है। अब हम जब सेल करेंगे तो हमारे जो टोटल एक्सपेंसेस उस पर लगे हुए हैं उसको ऐड करके उसके बाद में उसका सेल का रेट तय करते हैं। तो इसलिए इसे डायरेक्ट एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखा जाता है, क्योंकि सारे खर्चे ये ग्रॉस प्रॉफिट को इफेक्ट करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आ गई होगी। अगर फिर भी आपकी किसी भी टाइप की कोई क्वेरी हो, कोई सजेशन हो तो आप हमें कमेंट जरूर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर कर देना। और अभी तक आपने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।